नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कंप्यूटर के टॉप टेन अमेजिंग shortcut key. अगर आप कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आपको सिर्फ कंप्यूटर सीखने से काम नहीं चलेगा, आपको कंप्यूटर के शॉर्टकट के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं आपको दस ऐसे कमाल के शॉर्टकट बताऊंगा जिसे अगर आप सीख लेते हैं तो आपका दोस्तों काम करने का जो तरीका रहेगा पहले से काफ़ी फास्ट और आपका दुगना हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देख लीजिए। वीडियो अगर जो आपको पसंद आएगा तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं। तो देखिए दोस्तों, आपका पहला शॉर्टकट है window plus print screen button. इस शॉर्टकट की सहायता से आप कंप्यूटर में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे दोस्तों कि मैं आप सभी को समझाने के लिए देखिए मैंने कीबोर्ड में उस बटन को देखिए मैंने मार्क कर दिया, यानी कि निशान दे दिया है ताकि आपको प्रेस करने में दिक्कत ना हो। अगर दोस्तों आप कंप्यूटर के किसी भी पार्ट का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन बटन को प्रेस कर कर आप स्क्रीनशॉट एक क्लिक में ले सकते हैं। अब चलिए मैं आपको इसको कर कर भी सिखा देता हूँ। जैसे दोस्तों कि मैं अपना डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ। डेस्कटॉप पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूँ, तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ प्रिंट स्क्रीन बटन को प्रेस कीजिए। तो देखिए आपका स्क्रीन एक बार ब्लिंक होगा और आपका यहाँ पर स्क्रीनशॉट क्लिक हो चुका है। अब आपको इसको देखने के लिए आपको अपना दिस पीसी को ओपन करना है, यानी कि फाइल मैनेजर को आप ओपन कीजिए। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर पिक्चर पर क्लिक करना, देखिए ध्यान से देख लीजिए, पिक्चर पर मैंने क्लिक किया है। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर पिक्चर के अंदर देखिए यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट नाम से यहाँ पर देखिए फोल्डर बना रहेगा, इस पर आपको डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए जो भी आप स्क्रीनशॉट क्लिक करेंगे देखिए सारा का सारा यहाँ पर ऑटोमेटिक से सेव हो जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो उसको आप इस प्रकार से देख सकते हैं, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा। अब चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला मेरा देखिए तो शॉर्टकट है दोस्तों, देखिए आपका अगला जो शॉर्टकट है विंडो के साथ ई बटन, यानी कि विंडो प्लस ई बटन की सहायता से आप कंप्यूटर में दिस पीसी यानी कि फाइल मैनेजर को आप ओपन कर पाएंगे। यानी कि जब भी आप फाइल मैनेजर को ओपन करना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड से विंडो प्लस ई बटन का यूज आपको करना है। अब चलिए मैं आपको इसको दिखा भी देता हूँ कर कर। देखिए मैं डेस्कटॉप पर आ चुका हूँ और मैं अपना दिस पीसी यानी कि फाइल मैनेजर को आप ओपन करना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ ई बटन को प्रेस कीजिए। तो देखिए इस प्रकार से आपके यहाँ पर फाइल मैनेजर यानी कि दिस पीसी यहाँ पर देखिए ओपन हो जाएगा और जो भी आप काम करना चाहते हैं यहाँ से आप कर पाएंगे, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा। अब चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला है दोस्तों आपका विंडो प्लस एल बटन। इस शॉर्टकट की सहायता से आप कंप्यूटर को लॉक कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों कि आप कंप्यूटर पर काफ़ी देर से काम कर रहे हैं और आपको दोस्तों लगता है कि थोड़ा देर हम आराम कर लेते हैं, तो आप अपने कंप्यूटर को लॉक कर सकते हैं। तो लॉक करने के लिए दोस्तों आपको अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ एल बटन को प्रेस कीजिए। चलिए मैं विंडो के साथ एल बटन को प्रेस करता हूं तो देखिए इस प्रकार से मेरा कंप्यूटर यहाँ पर लॉक हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आप कंप्यूटर को विंडो प्लस एल बटन को प्रेस कर कर आप लॉक कर सकते हैं। अब आपको इसको अनलॉक करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से इंटर बटन को आप प्रेस कीजिए। इंटर बटन को प्रेस करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर साइन पर क्लिक कीजिए। तो कुछ कुछ स्टेप्स देखिए दोस्तों आपका कंप्यूटर यहाँ से दोबारा से ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप कंप्यूटर को लॉक कर सकते हैं और अनलॉक भी कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला देखिए दोस्तों आपका चौथा नंबर जो शॉर्टकट है अल्ट प्लस एफ फोर बटन। इस शॉर्टकट की सहायता से आप कंप्यूटर को शटडाउन कर सकते हैं, यानी कि कंप्यूटर को आप बंद कर सकते हैं अल्ट प्लस एफ फोर बटन को प्रेस कर कर। अब चलिए मैं आपको इसको कर कर भी दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैं डेस्कटॉप पर आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं अपने कीबोर्ड से अल्ट के साथ एफ फोर बटन को देखिए मैं प्रेस करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपका शटडाउन का विंडो ऑप्शन आ चुका है। आपको यहाँ पर सिर्फ ओके कीजिए, आपका कंप्यूटर यहाँ पर शटडाउन हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप अल्ट प्लस एफ फोर बटन का यूज कर कर आप कंप्यूटर को बंद कर सकते हैं, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा। आप चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला है दोस्तों आपका देखिए अगला जो शॉर्टकट है पाँच है, पाँच नंबर है। अगला है आपका कंट्रोल प्लस एस बटन। इस शॉर्टकट की सहायता से आप किसी भी फाइल को सेव कर सकते हैं, यानी कि कंट्रोल के साथ इस बटन को प्रेस कर कर आप किसी भी फाइल को सेव कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों कि आप एम एस वर्ड में काम कर रहे हैं, power point में काम कर रहे हैं, Excel में काम कर रहे हैं या फिर क्रोम ब्राउज़र में काम कर रहे हैं, यानी कि कहीं पर आप काम कर रहे हैं और आपको दोस्तों उस फाइल को, उस डॉक्यूमेंट को सेव करना है, तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ इस बटन का यूज आपको करना होगा। अब चलिए मैं आपको इसको कर कर भी दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों कि मैं यहाँ पर देखिए क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने कुछ ओपन किया है, जैसा कि दोस्तों आप अभी यहाँ पर दे सकते हैं। अगर दोस्तों इसको हमको सेव करना रहेगा तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ इस बटन को प्रेस कीजिए। कंट्रोल के साथ इस बटन को प्रेस करने के बाद दोस्तों देखिए आपका यहाँ पर लोकेशन ओपन हो जाएगा। जिस लोकेशन में आप डॉक्यूमेंट को सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइल नेम देना, जो देना चाहते हैं आप फाइल नेम दीजिए, कुछ भी दे, दे दीजिए। और उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर सेव पर क्लिक कीजिए तो वो डॉक्यूमेंट दोस्तों आपके कंप्यूटर में सेव हो जाएगा, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा। अब चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला है दोस्तों आपका कंट्रोल शिफ्ट और टी। इस शॉर्टकट की सहायता से आप क्रोम ब्राउज़र में बंद किए गए टैब को आप ओपन कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको इसको प्रैक्टिकली कर कर भी समझा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों कि मैं अपना देखिए मैं क्रोम ब्राउज़र पर जैसे कि मैं काम कर रहा हूँ और देखिए दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारा टैब मैंने ओपन किया है। अगर दोस्तों गलती से क्या होता है कि वह टैब कट जाता है, यानी कि क्लोज हो जा हो जाता है, जैसे कि इस टैब को मैंने यहाँ पर देखिए बंद कर दिया गलती से और इस टैब को भी मैंने यहाँ पर गलती से बंद कर दिया। लेकिन दोस्तों बाद में आपको पता चलता है कि जो टैब ओपन था वो काफ़ी काम का था, उसमें हम कुछ काम कर रहे थे। तो ऐसा आवश्यकता हम दोस्तों आप उसको वापस से ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और टी बटन को प्रेस कीजिए तो देखिए जो टैब आपने गलती से क्लोज कर दिया था, देखिए इस प्रकार से आप का ओपन हो जाएगा। जितना टैब आपने क्लोज किया था उतना टैब आप इस प्रकार से कंट्रोल शिफ्ट टी बटन की मदद से आप ओपन कर पाते हैं, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा। तो चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला है दोस्तों आपका देखिए शॉर्टकट नंबर सात है कंट्रोल प्लस टी। इस शॉर्टकट की सहायता से आप क्रोम ब्राउज़र में नया टैब को ओपन कर पाते हैं। तो चलिए मैं आपको इसको प्रैक्टिकली कर कर भी सिखा देता हूँ, जिससे कि मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ और जैसे दोस्तों कि यहाँ पर मैंने एक टैब पर काम कर रहा है और हमें दूसरा टैब में काम करना है, तो नया टैब को ओपन करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ टी बटन को प्रेस कीजिए तो देखिए इस प्रकार से आपका नया टैब ओपन हो जाता है। जितना बार आप प्रेस कीजिएगा कंट्रोल टी, देखिए उतना बार यहाँ पर नया टैब आपका ओपन होता हुआ चलेगा, जैसा कि दोस्तों आपने अभी देखा। अब चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला है दोस्तों आपका देखिए शॉर्टकट नंबर आठ जो है कंट्रोल के साथ इंड बटन। इस शॉर्टकट की सहायता से आप पेज के आखिर में जा सकते हैं, यानी कि कंट्रोल के साथ इंड बटन का यूज कर कर आप पेज के आखिर तक पहुँच सकते हैं। जैसे कि दोस्तों कि मैं यहाँ पर देखिए क्रोम ब्राउज़र में देखिए मैं कुछ काम कर रहा हूँ, जैसे कि इस साइट को मैं ओपन कर लेता हूँ।
ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए ये काफ़ी लंबा यहाँ पर इस पेज है। इस पेज के हमको लास्ट में जाना है दोस्तों, तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ इंड बटन को प्रेस कीजिए। तो देखिए इस प्रकार से आपको यहाँ पर डायरेक्ट पेज के लास्ट में देखिए पहुंचा देगा, जैसे जैसा कि दोस्तों आपने अभी देखा। तो इस प्रकार दोस्तों आप किसी भी पेज के लास्ट में जाने के लिए आप कंट्रोल के साथ इंड बटन को प्रेस कर कर आप लास्ट में जा सकते हैं। अब दोस्तों दोबारा से आपको शुरू में जाने के लिए यानी कि जहां से आपने आया था वहां पर आपको पहुंचने के लिए यानी कि होम पर जाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ होम बटन को प्रेस कीजिए। तो इस प्रकार दोस्तों देखिए आप जहां से आपका शुरुआत रहेगा पेज वहां पर दोस्तों इस प्रकार से आप कंट्रोल के साथ होम बटन को प्रेस कर कर आप जा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं अपना कीबोर्ड को ओपन करता हूँ। देखिए आपको कंट्रोल के साथ इंड बटन को प्रेस कर कर आप लास्ट में जा सकते हैं और कंट्रोल के साथ होम बटन, देखिए होम बटन आपको ऊपर मिल रहा है, इस बटन को प्रेस कर कर आप पेज के शुरू में जा सकते हैं, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा। अब चलिए मैं आपको अगला शॉर्टकट के बारे में बताता हूँ। अगला शॉर्टकट है दोस्तों विंडो के साथ प्लस बटन। इस शॉर्टकट की सहायता से आप कंप्यूटर की स्क्रीन को जूम कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप कोई भी काम कर रहे हैं, जैसे कि आप वीडियो ही बना रहे हैं, तो आपको दोस्तों वीडियो बनाने के बाद क्या पड़ता है ज़रूरत कि आपको किसी पार्ट को जूम कर कर दिखाना होता है, तो आप स्क्रीन को जूम भी कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको इसको प्रैक्टिकली कर कर भी सिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैं अपना डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ। डेस्कटॉप पर आने के बाद दोस्तों जैसे कि दोस्तों कि आप यहाँ पर कुछ चीज़ यहाँ पर सिखा रहे हैं यानी कि पढ़ा रहे हैं और आपको दोस्तों उस पार्ट को जूम कर कर दिखाना है, तो आपको अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ प्लस बटन को प्रेस करना है। तो चलिए मैं अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ प्लस बटन को प्रेस करता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको मैग्नीफायर इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। उसके बाद इसको आप इस प्रकार से मिनिमाइज कर लीजिए। मिनिमाइज करने के बाद दोस्तों जिस पार्ट को आपको जूम करना है उस पार्ट में आपको अपना कर्सर को ले जाना है। जैसे कि दोस्तों कि मैं अपना दिस पीसी को ओपन कर लेता हूं और दिस पीसी को ओपन करने के बाद दोस्तों जैसे कि हमको बताना है कि आप इस पिक्चर वाले आइकन पर क्लिक कीजिए और इसको दोस्तों हमें जूम कर कर आपको दिखाना है। तो जूम करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ प्लस बटन को प्रेस कीजिए कीजिए तो देखिए इस प्रकार से स्क्रीन आपका इस प्रकार से जूम होगा। जितना बार आप विंडो प्लस का यूज कीजिएगा उतना बार दोस्तों इस प्रकार से आप स्क्रीन को जूम कर सकते हैं। तो इसका ज़रूरत दोस्तों आप जब पढ़ा रहे हैं कंप्यूटर या फिर कोई भी काम कर रहे हैं तो आप इस प्रकार से आप स्क्रीन को जूम कर कर आप सिखा सकते हैं और बता सकते हैं। अब दोस्तों आपको वापस से जूम आउट करने के लिए आपको विंडो के साथ माइनस बटन को आपको प्रेस करना है। तो देखिए यहाँ पर मैं विंडो के साथ माइनस बटन को प्रेस करता हूँ तो देखिए इस प्रकार से आप जूम आउट कर सकते हैं, जैसा कि दोस्तों आपने अभी सीखा।
तो दोस्तों मैं आपको देखिए यहाँ पर 10 शॉर्टकट की के बारे में देखिए यहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट बता दिया, जो कि आखिर था विंडो के साथ माइनस बटन, जो कि मैंने आपको बता दिया। तो अगर दोस्तों यह वीडियो आपको ठीक लगा, जानकारी ठीक लगा, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।